Hi friend, this is Asim from Campus Law Center, Faculty of Law, University of Delhi. Today I would like to discuss landmark case of family law which is mentioned in our case mat. Case का नाम है Shamim Ara versus state of Uttar Pradesh. ये 2002 का केस है और ये जो केस है वो मुख्य रूप से मुस्लिम लॉ पे बेस्ड है, जो कि डाइवोर्स यानी कि ट्रिपल तलाक से रिलेटेड है। तो चलिए अब इस केस के फैक्ट, इशू एंड जजमेंट पे आते हैं। इस केस में दो मुस्लिम कपल्स की जो है 1968 में मुस्लिम शरीयत लॉ के हिसाब से शादी होती है और उस शादी के बाद उन्हें चार बेटे भी होते हैं। लेकिन होता क्या है कि 1979 में वाइफ जो है अपने दो माइनर चिल्ड्रन के साथ जो है सीआरपीसी के सेक्शन 125 का इस्तेमाल करते हुए मेंटेनेंस क्लेम करती है और कहती है कि जो मेरे हस्बैंड हैं वो हमें डिज़र्ट कर दिए हैं और साथ ही साथ उनका जो व्यवहार है हमारे प्रति वो बहुत ही क्रूएल है, इसलिए हमें जो है मेंटेनेंस मिलना चाहिए। जिसके जवाब में हस्बैंड जो है वो रिटन स्टेटमेंट कोर्ट में सबमिट करता है 1990 को और उस स्टेटमेंट में ये कहता है कि हमने अपनी वाइफ को तो 1987 में ही डाइवोर्स दे दिया था, तो 1987 के बाद हम दोनों का जो रिलेशन है वो हस्बैंड वाइफ का रिलेशन है ही नहीं और वो जो मेरी वाइफ है वो अब मेरी वाइफ नहीं है, 1987 के बाद वो मेरी वाइफ है ही नहीं। इसके साथ ही हस्बैंड ये भी कहता है कि चूंकि मुस्लिम वुमेन को Muslim women protection of rights on divorce act 1986 के तहत जो है कुछ राइट दिए गए हैं, तो इसलिए मैंने जो है उसे एक घर खरीद करके उसे दे दिया था एज ए मेहर यानी कि डोवर के रूप में, इसलिए अब जो है किसी भी प्रकार का मेंटेनेंस जो है मेरी वाइफ मुझसे क्लेम नहीं कर सकती है, अब हम मेंटेनेंस नहीं देंगे। जब मामला कोर्ट में जाता है तो कोर्ट कहती है कि मुस्लिम लॉ में तलाक जो है उसका इफेक्टिवनेस अगर देखा जाए तो तलाक इफेक्टिव में तब आती है जब तलाक को प्रोनाउंस किया जाए उसके हस्बैंड के द्वारा। लेकिन ये जो टर्म प्रोनाउंस है तो ये जो प्रोनाउंसमेंट है वो हस्बैंड के द्वारा किया जाएगा प्रोक्लेमेशन के माध्यम से या फिर अटरेशन के माध्यम से या फिर डिक्लेरेशन के माध्यम से या फिर आर्टिकुलेशन के माध्यम से या फिर अगर हस्बैंड रिटन स्टेटमेंट के माध्यम से भी तलाक जो है दे दे तो मान लिया जाएगा कि तलाक हो गया है। लेकिन प्रेजेंट केस में अगर देखा जाए तो हस्बैंड के पास ऐसा कोई प्रूफ ही नहीं होता है जो ये प्रूव कर सके कि उसने 1987 में ही अपनी वाइफ को तलाक दे दिया था। कोर्ट आगे कहती है कि हस्बैंड ने जो ये डाइवोर्स की बात की है वो 1919 में रिटन स्टेटमेंट के माध्यम से कोर्ट में की है कि उसने 1987 को ही तलाक दे दिया था। इसकी जानकारी 1990 से पहले किसी को नहीं थी, यानी कि वाइफ को भी पता नहीं था कि हस्बैंड ने ऐसा कुछ काम किया है। तो कोर्ट कहती है कि प्रीवियस कंडक्ट के बारे में आप 1990 को एक्सेप्ट कर रहे हैं, तो इस तरह का जो स्टेटमेंट है तलाक का वो हम अलाउ नहीं करेंगे, यानी कि इस तरह के तलाक को हम इफ़ेक्टिव नहीं मानेंगे। और चूंकि हम इस तरह के तलाक को इफ़ेक्टिव ही नहीं मानेंगे तो इस तरह के तलाक से मैरिज भी डिसॉल्व नहीं होगा। कोर्ट आगे कहती है कि चूंकि प्रेजेंट केस में मैरिज डिसॉल्व नहीं हुआ है, इसलिए वाइफ के पास ये पूरा राइट है कि वो मेंटेनेंस क्लेम कर सके, यानी कि वाइफ जो है वो मेंटेनेंस क्लेम कर सकती है। तो आई होप कि आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, हमसे जुड़े रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, और अगर आपको इस केस का Pdf चाहिए तो WhatsApp नंबर कमेंट बॉक्स, साथ ही साथ इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मेंशन है, आप मैसेज करके Pdf अवेल कर सकते हैं। Thank you so much.